वाहन चोरों के खिलाफ पुलिस को मिली बड़ी सफलता। इक्यावन कार इंजन, बीस चेसिस और पाँच कारें व अन्य सामान किया बरामद।
मेरठ की सदर बाजार थाना पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। एएसपी अजय साहनी के निर्देश पर वाहन चोरों के खिलाफ चलाए गए अभियान के दौरान पुलिस ने कारों के बावन इंजन, 20 चेसिस, चोरी की पाँच कारें और अन्य सामान बड़ी तादाद में बरामद किया है। साथ ही अबरार नाम के एक कबाड़ी को उसके गोदाम से गिरफ्तार किया है। प्रेस वार्ता के दौरान अधिकारियों ने खुलासा किया। एएसपी कैंट की अगुवाई में सदर बाजार थाना प्रभारी दिनेश चंद्र ने सोतीगंज के एक कबाड़ी अबरार के यहाँ छापेमारी की और उसके यहाँ गोदाम से लग्जरी गाड़ियों के इक्यावन इंजन, पाँच गाड़ियाँ, बीस कारों के चेसिस, तीस ईसीएस, भारी मात्रा में कटे हुए रीम टायर, सौ धुरे, अस्सी रीम बरामद किए। वहीं इस छापेमारी के दौरान कबाड़ी हाजी इकबाल, अफजाल और इमरान फरार होने में कामयाब रहे। ये आरोपी दिल्ली गेट थाना क्षेत्र के पटेल नगर के रहने वाले हैं और इनकी सदर थाना के सोतीगंज में दुकान और गोदाम है। फरार अभियुक्तों की तलाश में पुलिस टीमें लगी है। आरोपियों की तलाश तेज कर दी गई है। आरोपी चोरी की गाड़ियों के इंजन नंबर और चेसिस नंबर बदलकर उन्हें दूसरे राज्यों में बेच दिया करते थे और मोटा मुनाफा कमाते थे।
आज एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है, जिसमें एएसपी डॉक्टर ईरज राजा के नेतृत्व में सदर थाना पुलिस के द्वारा काफ़ी दिनों से सोतीगंज, जो कि वहाँ पर इस तरह की सूचना मिलती रही, उसी सूचना के आधार पर इन्होंने डेवलप किया और एक बड़ी कामयाबी मिली। अबरार नामक व्यक्ति गिरफ्तार हुआ है, जिससे इक्यावन गाड़ियों के इंजन और पांच गाड़ियां हैं, जिसमें दो थार है, बोलेरो है, इनोवा है, ऐसी गाड़ियां पांच बरामद हुई हैं, जिनके तमाम पार्ट्स बदले हुए हैं और बहुत सारी सूचनाएं इसके बारे में मिली हैं कि यह गैंग कहां से कहां तक दिल्ली और एनसीआर के तमाम ज़िलों से, उत्तराखंड से और हरियाणा तक से इसके संबंध हैं और कुछ इसके लिंकेज राजस्थान से भी प्राप्त हुए हैं, जिसके आधार पर कार्रवाई की जा रही है, गहन छानबीन की जा रही है। इस गैंग में बहुत सारे जिनका जितना भी रोल है, छोटे से लेकर बड़ा तक सारे लोगों के खिलाफ कार्रवाई सुनिश्चित कराई जाएगी। इसके अतिरिक्त इक्यावन गाड़ियों के इंजन भी बरामद हुए हैं, तमाम पार्ट्स मिले हैं जो बाहर डिस्प्ले में लगे भी हुए हैं, आप देख सकते हैं उसको। यह गैंग आपको विदित होगा कि जनपद लखनऊ के चिनहट थाना क्षेत्र में एक गैंग पकड़ा गया था जिससे लगभग 50 गाड़ियों की बरामदगी हुई थी। इनके द्वारा बीमा से लेके इंजन के नंबर तक की खेल करके वहाँ पर इस तरह की घपलेबाजी की गई थी और एक बड़ी कामयाबी थी। उस गैंग का एक वांटेड मेंबर था और एक इसका भाई अफजाल भी है, दोनों वहाँ से वांटेड हैं, जिसमें अबरार गिरफ्तार हुआ। अफजाल की गिरफ्तारी के लिए प्रयास किया जा रहा है, शीघ्र गिरफ्तारी होगी। और जैसा मैंने कहा कि इस गैंग के जितने भी सदस्य होंगे, जिसका जितना भी योगदान होगा, सबके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। हमारी।